नमस्कार। सो कल रात को उत्तर प्रदेश की स्टेट मेरिट लिस्ट आ गई है और जैसा कि मैंने प्रेडिक्ट किया था कि इस बार राउंड वन में कट ऑफ ऊपर जाएगी और ऐसा ही हो गया है। <clears throat> देखिए, मैं आपको दोनों दिखाता हूँ बिल्कुल लाइव। सो ये मेरे पास है 2020 की पहले राउंड के बाद की आई स्टेट मेरिट लिस्ट और मैं एक एग्जांपल ले रहा था कि अगर मैं एक फिक्स ले लेता हूँ कि नीट में 450 नंबर वाले, राइट, तो आप देखेंगे कि इस बार क्या फ़र्क पड़ गया है कि 450 नंबर आपके अगर नीट में है तो क्योंकि एक, एक मैंने जानबूझ के लिया क्योंकि यही आसपास का कट ऑफ था शारदा के लिए लास्ट ईयर। तो एक कॉलेज का मैं एग्जांपल लेके चलूँ जो कि उत्तर प्रदेश का नंबर टू फेवरेट कॉलेज माना जाता है। तो ये देखिए आप, ब्रॉडली स्पीकिंग साढ़े चार सौ नंबर पे आपकी सात हज़ार स्टेट मेरिट रैंक थी, लेकिन ये 2020 का था। 2021 देखिए, यही साढ़े सात सौ नंबर पे आपकी सात हज़ार छः सौ, साढ़े छः सौ के आसपास है। और ये आप, आपकी जानकारी के लिए, जो क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन छपती है तो ये नहीं कि मैंने कुछ गलत किया, बच्चों के नाम दिखा रहा हूँ। ये वो था जिनको 2020 में शारदा राउंड वन में अलोकेट हुआ था। तो आप देख सकते हैं ऑल इंडिया रैंक वन एक लाख तैंतीस हज़ार पे ये बंद हुआ था। वही तकरीबन एक लाख तैंतीस हज़ार आपको यहाँ पर नज़र आ रहा था जो मैंने आपको 2020 का दिखाया कि एक लाख तैंतीस हज़ार रैंक तकरीबन 448 मार्क्स था जो शारदा का फर्स्ट कट ऑफ था। लेकिन इस बार ये जो एक लाख तैंतीस हज़ार रैंक है उसमें आप देखिए रैंक और मार्क्स कॉम्बिनेशन काफ़ी हद तक सेम है। एक लाख तैंतीस हज़ार रैंक पे इस <clears throat> 2021 में भी साढ़े चार सौ मार्क्स पे आपकी एक लाख तैंतीस हज़ार रैंक है ऑल इंडिया रैंक। और आप लास्ट, लास्ट ईयर का डेटा देखते हैं तो भी आपकी इतनी ही थी, राइट, थोड़ी सी थी जो हम इन हमने इस बार देखा था कि सेम मार्क्स पे लास्ट ईयर अगर आप एक लाख इकतीस हज़ार पे खड़े थे तो इस बार आप एक लाख तैंतीस हज़ार रैंक पे खड़े थे। ये तो नीट वाली बात हो गई। पर जो देखने वाली बात है वो है फर्स्ट कॉलम स्टेट रैंक। तो कहाँ जहाँ लास्ट ईयर आप सात हज़ार पे थे, आज आप सात हज़ार छः सौ पे हैं। अब सुनने में ये छः सौ जो है ये खाली टेन परसेंट लगता है, लेकिन अब ये मान के चलिए, और फिर कुछ मैंने वीडियोस देखे सुबह सुबह उठते ही और इसलिए मैं बना रहा हूँ, कोई काउंसलर ने कहा कि उत्तर प्रदेश में सरकारी सीटें बढ़ी हैं। देखिए अब उतना डिटेल एनालिसिस अभी नहीं कर पाया हूँ, बिल्कुल सुबह सात बजे हैं और क्योंकि मेरे पास बहुत सारे व्हाट्सएप आए हुए थे मेरे क्लाइंट्स के भी, तो मैंने कहा चलो एक वीडियो जल्दी से बना देता हूँ। और मुझे ढंग से करना है तो मुझे शायद ये कैटेगरी वाइज भी गिनना पड़ेगा कि इसके ऊपर कितनी कैटेगरी के कितने बच्चे हैं। ऐसा क्यों, मैं आपको समझाता हूँ।
देखिए, इन दोनों लिस्टों से ये नहीं पता चल रहा मेरे को कि यूपी के और नॉन यूपी के कितने हैं, राइट। अब यूपी का एक जनरल कैटेगरी का 540 नंबर का बच्चा भी या 560 नंबर का बच्चा भी गवर्नमेंट कॉलेज तो अप्लाई करता ही है, राइट। वो तो है, तो ऐसा है नहीं करेगा नहीं। और अगर उसको नहीं मिलता तो वो प्राइवेट ले या ना ले, वो चॉइस रहती है, क्योंकि सबसे बड़ा इशू प्राइवेट में बजट का होता है, राइट। तो देखिए, जब गवर्नमेंट कॉलेजेस बढ़ते हैं ना तो बहुत ज़्यादा कट ऑफ में फ़र्क नहीं पड़ता है। उत्तर प्रदेश में हम जानते हैं दस नए कॉलेज खुले हैं, क्योंकि उन बच्चों ने तो लास्ट ईयर भी फॉर्म भरा ही था, जो पाँच जो छः सौ की रेंज के नीचे पाँच सौ अस्सी, पाँच सौ नब्बे वाले यूपी के बच्चे। अब ये बच्चों को इस बार सीट मिल जाएगी, लास्ट ईयर नहीं मिली थी क्योंकि वो जो हमारी सरकारी सीटें बढ़ी हैं, लेकिन सरकारी सीटें ना उसी रेंज में ख़त्म हो जाती है। हमने कहा ना हम तो ये सात हज़ार पे खड़े हैं ना, तो सात हज़ार पे ही वो सरकारी सीटें ख़त्म हो जाती हैं, मतलब साढ़े तीन चार हज़ार तक के मेरिट लिस्ट में जितनी भी सरकारी सीटें इस समय उत्तर प्रदेश में हैं। तो वो सरकारी सीटें बढ़ने से कट ऑफ बहुत ज़्यादा नीचे नहीं आती है प्राइवेट के बच्चों के लिए, क्योंकि वो टॉपर्स जो हैं वो अपनी अपनी सीटें बस जिनकी लास्ट ईयर मिस हो गई थी वो ले लेते हैं। हाँ, अब उसमें कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं कि जिनको लास्ट ईयर गवर्नमेंट नहीं मिला, जो टॉपर थे, और फिर उन्होंने श्री राम मूर्ति या सुभारती या शारदा लिया होगा, वो इस बार नहीं लेंगे क्योंकि उनको सरकारी सीटें मिल जाएंगी। I agree, लेकिन ये मेरे मेरी जो एक्सपीरियंस है ये प्रपोर्शन बहुत कम होता है, और ज़्यादा प्रपोर्शन जो होगा वो जो सात सौ बच्चे जो बढ़ गए हैं। और देखिए, उत्तर प्रदेश में फ्री एग्जिट नहीं है, राउंड वन से पहले आप सबने मेहनत करी है, जितने भी मुझे लिस्ट नज़र आ रही है अगर मैं अब देखूं, ऑफ कोर्स इसमें कुछ बीडीएस वाले भी हो सकते हैं, लेकिन अब इतने बच्चे जाके अगर करके आए हैं रजिस्ट्रेशन, पेज खुलेगा नीचे, उन्नीस हज़ार लोगों ने, तो सबने वहाँ जाकर तीस हज़ार या एक लाख या दो लाख का आप चेक देकर आए हैं, ठीक है ना। अब ये जो बीस हज़ार लोग वहाँ पर जाके रजिस्ट्रेशन करके आए हैं, जिनके बाद ये मेरिट लिस्ट निकली है, अब आप लगाइए कि इन सब लोगों ने यही सोच के पैसे दिए हैं ना कि हमें सीट चाहिए, क्योंकि सबको मालूम है कि सीट मिली और आपने नहीं ली तो आपके पैसे ख़राब। तो 600 नंबर बढ़ने से क्या इम्पैक्ट है कि बिल्कुल जो देखिए जो नए कॉलेज खुले थे, वरुण अर्जुन, वेंकटेश्वरा और वो एनसीआर जो मुलायम सिंह यादव वाला है, ठीक है, वो बच्चे को तो मिल ही जाएगा पाँच दिसंबर ऊपर पीछे, लेकिन जो ज़्यादा क्रिटिकल बातें हैं वो हैं जो टॉप पाँच हम देख रहे होते हैं, श्री राम मूर्ति, शारदा, सुभारती, मुजफ्फरनगर मेडिकल कॉलेज, रोहिलाखंड या सरस्वती हापुड़ या रामा कानपुर, फिर आपका हेरिटेज वाराणसी। इनमें अगर ये 500-600 बच्चे भी एक्स्ट्रा आ जाते हैं तो ये आपकी वो सीट ले जाते हैं, राइट। तो जो आपको शारदा, सुभारती, राम मूर्ति, मुजफ्फरनगर मेडिकल कॉलेज ये सब मिलने वाला था, इसको मिलने के चांसेस कम हो जाते हैं और शायद आपको यूपी में 11-12 नंबर पे जाना पड़ेगा। अब देखिए, अब अच्छी तरह जानते हैं यूपी की वो नई फीस आ चुकी है, तो यूपी में अगर टोटल तीस कॉलेज है तो पाँच तो माइनॉरिटी कॉलेजेस हैं जहाँ की फ़ीस पंद्रह सोलह लाख रुपए पर ईयर है प्लस हॉस्टल, तो वो तो उतना ही पड़ जाता है जितना एक महँगे कॉलेज ऑप्शंस होते हैं उसमें, जबकि कुछ अच्छे कॉलेज हैं। और नॉन मुस्लिम जाना भी नहीं चाहते, चार तो मुस्लिम माइनॉरिटी हैं, बच्चे पच्चीस, जिसमें से कि पाँच लास्ट ईयर खुले थे, इस साल खुला है, बच्चे उन्नीस। जीएस मेडिकल हापुड़ को भी हम देख लें कि वो अभी भी परमिटेड स्टेट में है, तो बच्चे अठारह। उसके अंदर भी जो अच्छे माने जाते हैं वो पहले दस ग्यारह माने जाते हैं। अब उन दस ग्यारह में अगर आपको नहीं मिलता और आपको दस ग्यारह से मूव करके चौदह पंद्रह पे आना पड़ रहा है तो that becomes a tricky situation. वो लोग जो क्वालिटी एजुकेशन देख रहे हैं और जिनको चौदह से अठारह मिल रहा था उनको लेना पड़ सकता है शायद बीसवां या इक्कीसवां, और सिमिलरली शायद आपको माइनॉरिटी वाले भी भरने पड़ेंगे अगर आपको सीट चाहिए ही चाहिए तो, जो लोग को लास्ट ईयर वो मिल गए थे नए कॉलेजेस। सो इस तरह से चेंज होता है। I think seat मिल जाएगी काफ़ी हद तक भी। ऑफ कोर्स जो लास्ट ईयर की लास्ट कट ऑफ थी उसकी शायद दस नंबर ऊपर जाएगी, लेकिन I think जो ट्रिकी पार्ट है वो है जो टॉप पाँच कॉलेज लेना चाह रहे थे और जो 600 बच्चे बड़े हैं, इसका इम्पैक्ट उनकी प्रोसेस पे। सो बेस्ट विशेष जो भी इस वीडियो को देख रहा है, और अपनी स्ट्रेटजीज आप उसके, जो मैं हमेशा बार बार डे वन से कह रहा हूँ, मुझसे लोग कहते थे महीना पहले सर मिल जाएगा मिल जाएगा, इस नंबर में मिल जाएगा। मैं यही समझाता था कि लास्ट ईयर सात हज़ार बच्चों ने अप्लाई किया था, इस बार अगर सात हज़ार सात सौ ने कर दिया है साढ़े चार सौ मार्क्स के ऊपर, ये सात सौ बच्चे तो कोई काउंसलर प्रेडिक्ट नहीं कर सकता। तो मैं हमेशा कहता था कि that's why आपके पास एक सही काउंसलर होना चाहिए जो इन चीज़ों को लगातार ट्रैक कर रहा है और जिसकी वजह से हम अपनी स्ट्रेटजी चेंज कर सकें। हम हमें हमेशा अपने बच्चों से थोड़ा एक्स्ट्रा फॉर्म भरवा के रखते हैं जो भी पॉसिबल होता है। ठीक है, आपके तीन सौ पचास नंबर हैं, छत्तीसगढ़ का भर के क्या करोगे, कोई उम्मीद नहीं है मिलने की। सस्ते कॉलेज केरला का भर के क्या करोगे, कर्नाटका का भर के क्या करोगे, but at least north India वाले हरियाणा तो भर सकते हैं जो कि राउंड वन से ही ओपन है, या जिनके पास बजट है और जो अच्छा ही कॉलेज देख रहे थे और जिनको अभी टॉप छः कॉलेज मिलने की उम्मीद रिलेटिवली कम हो गई है, उत्तराखंड के दो कॉलेज दे सकते हैं जहाँ पर ऑफकोर्स जो टोटल बजट है वो 93-94 लाख होता है, बट जैसा मैंने कहा अगर आप सिर्फ क्वालिटी देख रहे हो तो, तो आप उस तरफ मूव करने की सोच सकते हो। हरियाणा में एक अच्छा कॉलेज है दो, आप उस तरफ मूव कर सकते हो। तो ये सब चीज़ें डायनामिक होती हैं जो इस समय पिक्चर में आती हैं। जैसे हम जानते ही हैं महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश वैसे ही क्लोज स्टेट हैं, तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका ये नाम के लिए ओपन होते हैं, बट मेजोरिटी सीटें इन्हीं के लोगों के पास होती हैं। उड़ीसा क्लोज्ड ही है वैसे भी, पंजाब क्लोज्ड हो गया, हिमाचल में एक ही कॉलेज है। सो वैसे भी हमारे पास ऑप्शंस बहुत लिमिटेड हैं। अब उसके अंदर हम आपको कैसे मूव करें इसी के लिए आपको एक प्रोफेशनल काउंसलर की ज़रूरत होती है जो इन सब चीज़ों को देखते हुए आपको रेगुलर गाइड दे सके, गाइड कर सके, रेगुलर स्ट्रेटजी हम चेंज कर सके। तो अभी भी अगर आपके पास कोई ढंग का प्रोफेशनल काउंसलर नहीं है तो feel free to call us on our helpline number 9643362320। आप सभी जानते हैं कि मुझसे बात करने के लिए पहले आपको एक नॉमिनल 1500 रुपीज़ देना होता है, नॉट ऑन दैट नंबर, वो मैम आपको नंबर बताती हैं। और 15 मिनट की बात करके मैं आपको बता देता हूँ कि आपका पैकेज कितना पड़ेगा और फिर उसके हिसाब से हम आगे बढ़ सकते हैं। और बेस्ट विशेष फिर भी जो लोग किसी और काउंसलर के साथ जुड़े हुए हैं या अपना काम खुद कर रहे हैं, धन्यवाद।